है सो हेलोगलोर गैज वैलकम बैक इन्वाइग नयुवीडियो तो गाई ये मेरी वीडियो तो गाई यह यह पैली वीडियो सवरी जो साइकिल कित आती है स्काजम रेव्यु करने वाले में तो गाई यह जो कित ही आती है तुह हंड़ेट रुपीज में मुझे पढ़ यह when 90 म मतलब 200 रुपी में फिलिप कार्ट मैंने और करिए अगर आप कोई पर्चेस करना है तो लिंक इन डिस्किप्शन बॉक्स में है तो तो गाइज आज इसका रिव्यू करते हैं और बताते हैं कि आप इसे पर्चेस करें या फिर ना करें तो गाइज इसकी जो कॉलिटी है मैं साइकल के लिए भी एविलेवल है और मोटरसाइकल के लिए भी एंगाइज देख सकते हैं साइडवेड इसका कुछ ऐसा लूख है एंड ये एक पॉलुचिन में पैक्ट होके आती है जो पहले इसका फर्स्ट ऑप्शन बात करें तो इसमें आपको मिलते हैं साथ या छे र देन चाहे चे एक एक जेतिक कर सकते हैं स्कूरूरू पतले से पतले स्कूरू और सतना कि बात करें तो यह एक खरितो कर सकते हैं यह साइकल के इसमें तीन ऑप्श्ण दिये जाते हैं जिसमें दो बॉल्ल टाइड करने के लिए कि लेकिन जो तीसरे बॉल टाइड करने के लिए एक आप्शेन आता है यह देख सकते हैं आप यह तीन जो स्कूर मिल ला है इसने फसाके 9mm, 6mm, 8mm के यह स्कुरू हैं आप इने फसा के और स्कुरू टाइट कर सकते हैं अभी मैं बताता हूँ यह 9mm का बोल्ट है तो इसे उल्टा करके उस आप्शन में फसा हैंगे जो मोटर अभी देखते हैं इन गाइज यह भी हम लोग फसा लेते हैं यहां पर बिल्कों सिंपल तरीके से जादा इसमें मेहनत भी नहीं है आप घुमाएंगे यह अपने आप फिट हो जाएगो बिल्कुल टाइट इन गाइज यह जादा भारी भी नहीं एराउंड 100 ग्राम होगी यह फिर 200 ग्राम इन इन गाइज यह जो उसकी जो क्वालिटी यह भी अच्छी है आप पर्चेस करें मैं तो कहूंगा कि पर्चेस करें क्योंकि इससे बहतरी चीज आपको मिलेगी नहीं साइकल टूल किट के लिए एंगाइज यह एमर्जेंसी के लिए काम आएगी एंगाइज थैड ऑप्शन की बात करें तो यह थैड ऑप्शन जिसमें आपको 8mm, 6mm and 10mm के बोल्ट टाइट कर सकते हैं यह देख सकते हैं यह पर इसमें 4 ऑप्शन है आप इसमें 8mm, 10mm के बोल्ट आप आराम से इसमें टाइट कर सकते हैं यह अभी रेंच तो है अच्छी लेकिन यह जो तीसरा करें थैंक यह थैंकुश।